कि अब एक इस वीडियो में ना तो मैं बात करने वाला हूँ आपसे mathematics की ना ही reasoning की तो कोई यस कर सकता हैं इसकी बात करने वाले हैं चलिए तो मैं ही बता देता हूँ आज हम बात करने वाले जीके की और जीके में भी most important questions जो की बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो 50 most important inventors and their invention है मतलब आविशकारक और उनके आविशकार विज्ञान की शाखा में चलिए हम देखते हैं हमारा पहला प्रशन आज का क्या है चलिए स्टार्ट करते हैं आर्क लैंप का आविशकार किस ने किया था अगर मैं आपसे पूछूँ आर्क लैंप का आविशकार किस ने किया था कोई बता सकता है जिसे हम हमफरी डेवी लैंप भी कहते हैं ठीक है तो आपको अब मैंने एक क्लू और दे दिया है तो देखिए इसका जो आविशकारक है वो है हमफरी डेवी ठीक है जिनके नाम है उनका नाम क्या है हमफरी डेवी ऐसा इसलिए क्योंकि इनके नाम पे लैंप भी पढ़ा ह मैंने Ark Lamp बोलू या Humphrey-Devay Lamp तो इसका आँसर क्या होगा आविशकारक Humphrey-Devay चले देखते हैं हमारा अगला प्रश्न इसमें क्या है Geyser-Muller Counter का आविशकारक कौन था या कौन है ठीक है, किसने किया था ये कोई guess कर सकता है Hans Giger इसका जो answer है वो आपका क्या है Hans Giger आविश्कार है कौन थे Hans Giger चल ये देखते है next question जो हमारा है वो क्या है Galvanometer का आविश्कार किसने किया मतलब आपका जो Galvanometer होता है उसका आविश्कार किसने किया किसी को कोई idea बहुत important question है बहुत जादा पूचे जाता है इसका answer कोई दे सकता है चले मैं लेधी पता दिता हूँ और जिसको लगता है उसे answer पता है वो comment भी कर सकता है देखते देखते वी किसला मुझे ये ये पता था तो इसका जो आविश्कार है वो किसने किया था responds एंपियर ने अगर बोला जाया इसके आविशकार कौन थे इंवेंटर थे एंपियर नेक्स्ट कुश्ण देखें चले देख लेते हैं गाँ देख हूंटन पैन का आविशकार किस ने किया था अगर मैं आपसे कहूं इसे जो इंवेंट करने वाले थे वो कौन थे तो वो थे ली वाटर मेन देखो फाूंटन किसका होता है याद करने की टिकनीक बता रहो fountain किसका होता है भाई पानी से बनता है ना fountain और जो इसका आविश्कार कौन है L E याद रख लो starting का और फिर waterman भाई पानी वाला एक आदमी था हिंदी में पानी वाला एक आदमी था जिसने किया था याद करने की टिकनीक असान लगी नहीं लगी ऐसे इसे याद रखिएगा चले देखते है ने expression क्या है द्वनी युक्त फिल्म का आविश्कार किसने किया था मतलब जो आपका द्वनी युक्त फिल्म फिल्माई जाती है उसका आविश्कार किस ने किया है तो भाई इसे कहा जाता है ली डे फॉरेस्ट ली डे फॉरेस्ट फिल्म का आविशकार किस ने किया था या मैं बोलू हिंदी में वाक चलचित्र का आविशकार किस ने किया था ठीक है आपका किसका तो इसका आंसर है जैमसोली एवम एच बागट ठीक है तो इ लोग थे वो, जब भी अंसर आएगा, तो किसका आएगा? दो लोग का नामाएगा, तो एक मसवाली था, और एक बागट था चलिए देखते हैं, अगला प्रशन क्याहां है Photometer का आविश्कार किसने किया था? Photometer का आविश्कार किसने किया था? Edward Charles Pick King एडवर्ड चार्ल्स पिक किंग ने किया था तो आपको जब भी बोले जाए फोटो मीटर तो आप एक चीज यार रखो किंग, किस ने किया था भाई किंग ने किया था कोई से तो जब भी नाम आएगा आपको clear हो जाएगा कि इसका नाम क्या होगा तो देखिए इसका जो आणसर है वो आपका है लुई लील प्रिंस इसको किस ने बनाया था प्रिंस ने बनाया था चलिए अगला देखते है अगर मैं बोलूँ एवल्यूशन थियोरी के जनक कौन है तो आप उसका आंसर किसे दोगे चार्ल्स डार्विन बहुत फेमस नाम है साइन्स की जितने भी साइन्स के स्टुडेंट है उन्हें तो आईडिया हो गई तो क्या है चार्ल्स डार्विन अगला कॉश्चन देखते हैं विद्दु चुम्बक या इलेक्रोनिक मैगनेट अगर मैं कहूँ विद्दु चुम्बक या आपको कहूँ इलेक्रो मैगनेट तो इसका जो आविशकार है वो किस ने किया था डबलू सर्ट जर्म ठीक है कौन ने किया था सर्ट जर्म ठीक है तो नेक्स कुशन अब जब हम पढ़ने जा रहे हैं तो आप याद रखो यह जो आविशकार रख है यह आपको हर कहीं नहीं मिलेंगे सब्जिक अब टॉप 10 टॉप 15 दिये रहता है हम आपके साथ इतने जादा शेयर करेंगे कि आपको कहीं से भी कहीं तक दिक्कत नहीं आई यह एक्साम में तो कीव वाचिंग अस अगला कॉशन में पढ़ रहा हूँ तो बाई यह किया था एक वीलर ने अब वीलर से तो आप लोग समझी गए हो वीलर क्या होता है वील होता है आपका जो पंकह भी है वो भी कैसे काम करता है वील की तरह तो आप याद रख लिए Na जो पंकहे का आविश्कार होगा electronic पंकहे का, electrical पंकहे का फैन का, तो आप हमेशे आ रख लग न वो किस ने किया था, एक वील नहीं किया था तो वीलर इससे answer हो जाएगा आपका चले देखते है next question क्या है electrical lamp का आविशकार किस ने किया था अभी हम क्या select करें जो electrical आविशकार हुए थे ना अलग-अलग जो आज हम product use करते उनके आविशकार कौन कौन थे ठीक है तो वो हम देख रहे हैं आपर तो electrical जो आपका lamp था उसके जो आविशकार थे वो कौन थे Thomas Elva Edison यह बहुत famous नाम है यह भी आपको याद रहेगा Thomas Elva Edison ठीक है अब अगला देखते है electrical press के अगर मैं कहूँ तो कौन थे आविशकार रख भाई तो आपको बोल दिया जाएगा HW Silly इसका अंसर क्या है आपका HW Silly अगला परशन देखू है या नहीं देखू देखना ही पड़ेगा आपके लिए अच्छा है चलिए अगला परशन देखते है DC motor का आविशकार किस ने किया DC motor का आविशकार किस ने किया तो यह होगा आपका Genebo Grammy क्या नाम था इनका Genebo Grammy अगला देख लेते हैं dialysis की जो machine है भाई kidney की machine है dialysis की जाता है उसका आविशकार किस ने किया था बहुत important है और यह जानना बहुत important है तो यह जो आविशकार रहते हैं उनका नाम था कोल्फ क्या नाम था कोल्फ अगला देख लेते हैं भाई dynamo का सिद्धान्त जो आपका है उसका जो आविशकार है कि कौन है मतलब dynamo का जो principle है वो किसने दिया था तो यह बहुत important है यह सबको idea होगा Michael Faraday ने किसने दिया था? Michael Faraday ने चलिए अगला देख लेते है डीजल इंजन का आविशकार कौन है भाई डीजल से ही नाम याद रखो डीजल मतलब डीजल ने किया होगा तो यह कौन से डीजल है? यह Rudolph डीजल है कौन है? Rudolph डीजल चलिए अगला पशन देख लेता हूँ मैं आपके लिए कार्बोरेटर का आविशकार किस ने किया था? तो हम बोलेंगे गौट लीब डैमलर कौन? गौट लीब डैमलर यह किस के लिए कार्बोरेटर के लिए है? ठीक है? अगला देख लेते है डाइनामाइट का आविशकार किस ने किया था? ये बहुत लोगों को पता भी होगा अल्फरेड जो आपके अल्फरेड नोबल है उनने किया था ठीक है तो उनने किसका किया था आपका डाइनामाइट का अविशकार अल्फरेड नोबल ने किया था अगला कुश्यन अगला कुश्यन देखते है क्रोनोमीटर का अविशकार किसने किया था जॉन हैरिसन किसने किया था जॉन हैरिसन क्रोनोमीटर का चलिए अगला देख लेते है क्रेसकोग्राफ का अविशकार किसने किया था क्रेसकोग्राफ का तो यह किसने किया था JC Bose ने सबसे important इसलिए हो जाता है योगि एक Indian थे अगला देख लेते हैं Clock जिसे हम जो pendulum जिसमें होता है Clock with pendulum का जो invention था वो किस ने किया था तो ये किया था C. Huggins ने के नाम था इनका C. Huggins Next question Cinema का हाविश्कार जो किया था वो किस ने किया था Al J. L दो थे भाई ब्रदर सो सकते है Al J. L. Lumiere ने किस ने किया था Al J. L. Lumiere ने Next देखते है Cine Camera का आविश्कार जो है invention जो है किस ने किया था तो ये किया था Freeze जो आपका Freeze Green ने किस ने किया था Freeze Green ने Computer का तो आपको पता ही जनक किसे कहा जाता है computer का अविशकार किस नहीं किया था भई Charles Babes ने किस ने किया था Charles Babes ने अगला देख लेते हैं Cinematography का अविशकार किस ने किया था Thomas Elva Edison फिर से आ गए नाम बहुत famous नाम है याद रखिए Thomas Elva Edison petrol car का अविशकार किस ने किया था तो यह answer है आपका call Benz ने किस ने किया था Carl Benz ने अगला देख लेते हैं भई आंतरिक दहन कार का आविशकार ठीक है किस ने किया था internal convention ना अगर मैं बोलूँ आपसे IC car का आविशकार किस ने किया था तो यह आपका क्या इसका answer क्या है Samuel Brown ने किसने Samuel Brown ने देखो इसे याद करने के तरीके Samuel Brown का बहुत अगला देखते हैं वाश्पकार का आविशकार किसने किया Nicholas Kudnot ने अगला देख लेता है Centigrade Scale का आविशकार किसने किया भाई A Celsius ने आप यह याद रखो Centigrade Scale है ठीक है तो आप में Centigrade नामते हो वो तो ठीक था Celsius में आपा जाता है वो यह भी आपको पता है तो बस Alphabet A यूसकार लो तो A Celsius ने Calculator का जो आविशकार है वो किसने किया था पासकल ने ठीक है पासकल बहुत important factor है हमारी जो science है उसका विज्ञान का ठीक है तो पासकल ने किया था किसका आविशकार आपके calculator का next देख लेते हैं आपका cycle tire का आविशकार किसने किया था तो भाई यह GB Dunlop कौन है यह sorry JB Dunlop my mistake JB Dunlop अगला प्रशन देख लेते हैं दोस्तो cycle का आविशकार अगर देखे देखे देखो इससे पहले मैंने बता है cycle tire का अब किसका बता रहा हूँ cycle का confuse मत हो न cycle का आविशकार किसने किया था who is the inventor of cycle तो आप K Macmillan कौन K Macmillan अगला देखिए ballpoint का अगर मैं देखो आविशकार किसने किया था तो वो क्या नाम था C B R O ballpoint का आविशकारक जो है वो कौन है C B R O अगला प्रशन है barometer का आविशकार किसने किया था ये कोई बता सकता है answer बहुत important है barometer barometer का आविशकार किसने किया था आप क्या नापते हो बैरोमीटर में ठीक है तो ये भी डिपेंड करता है बहुत जारा तो बैरोमीटर का आविशकार किस ने किया था तो आप बताएंगे इवांगेलिसिटो तारी सेली जो इसका नाम है वो यही है आपका इवांगोलिस्टो तारी सेली तो यह इन ने किया था बैरोमीटर का अब देखता हूँ मैं इलेक्टरिकल बैटरी का आविश्कार किसने किया था तो यह सबको पता होना चाहिए बाई विद्द बैटरी का आविशकार किसने किया था वोल्टा ने किसने किया था वोल्टा ने अगला देख ले जब उनने वायू यान का आविशकार किया क्योंकि सब बोलते थे गलते गलते लेकिन वो राइट थे और वो क्या थे ब्रदर तो वो क्या होगे राइट बंधू ये राइट ब्रदर सांसर ठीक है अगला देखते हैं एसी मोटर का आविशकार किस ने किया था तो निकोला टेसला टेसला मोटर साती है वही उसी के नाम पर है निकोला टेसला एयर कंडिशनर AC जो है आज हम लोग खूब इंजॉय करते हैं AC में बैठते हैं हम अच्छा लगता है उसका invention किस ने किया था भाई तो ये जो नेक इंसान है वो उनका नाम है विल्स हैवी लेंड केरियर विल्स हैवी लेंड केरियर ठीक है अब अगला देख लेता है ट्रेक्टर अगर आविशकार देखें ट्रेक्टर ट्रेक्टर जिसे बड़े विकल का जो आविशकार है वो किसने किता विखल का आविशकार तो उनका नाम है आपका Robert Formich के नाम है Robert Formich अगला कॉशन देख लेता हूँ मैं टेलेसकोप का आविशकार किसने किया था भाई तो टेलेसकोप का आविशकार है वो किया था हन्स लिप रशे ने किसने हन्स लिप रशे ने अगला देख लेता हूँ टेलीफोन का वो टेलेसकोप था न हाँ अब हम अगर बात करें टेलीफोन ये सबको पता है ग्राम बेल इसका अंसर है टेलीफोन का आविशकार किस ने किया था तो पूरा नाम देखें तो अलेक्जेंडर ग्राम बेल ठीक है next question टेलीग्राम का आविशकार किस ने किया था भाई बहुत important है Samuel F.B. Morse ने किसने Samuel F.B. Morse ने किया था किसका टेलीग्राम का टेंक का आविशकार किस ने किया था तो भाई ये टेंक है गौन सा ये टेंक आपका है जो सेना में यूज होता है उसका आविशकार किस ने किया था Sir M.S. Swinton किस Sir M.S. Swinton है अगला देखू तो सिस्मोमीटर का आव सिस्मोमीटर से तो इनके गों कौन थे यह थे रॉबर्ट मेलेट कौन थे रॉबर्ट मैलेट है अगला देखते हैं stainless steel जो आज की डेट में हमारे बरतनों से लेकर काफी चीज़ों में जत्ते बहुत सारे equipment से उनमें यूज होता है यह धातू जो है यह एक alloy है यह किसमें आपकी जो इसका अविशकार है किसने किया था तो इसका अविशकार किया था आपका हैरी ब्री अरले तो अगर अब देखा जाए इसका नाम जो है हैरी है stainless steel का है बहुत important है एक्जाम में कई बार पुछा जा चुका है आज का दोस्तो अंतिम प्रश्न में आपके सामने प्रस्तुत करने वाला हूँ steel अभी stainless steel पढ़ा था अब steel steel भी हमारे लिए बहुत important है बरतनों से लेकर कहां कहां ही steel यूज़ नहीं होता आप आज की डेट में हर जगा steel का यूज़ कर रहे है उत्पादन जो है उसका किसने शुरू किया था मतलब जो production है वो कहां से start हुआ है उसका तो यह start किया था आपका inventor भी कह सकते है उसका godfather भी कह सकते है आप जनक भी कह सकते है तो henry bessemer कौन थी है henry bessemer ठीक है तो यह तो थे आज के हमारे top most 50 questions on inventor and their inventions आने वाली कक्षा में हम और भी लाएंगे और अगर अब तक आपने प्रेंटे में मिलते हैं आप से तब तक लिए बाइबाए थैंक यू वाचिंग वाचिंग अस वर मूर अपडेट्स सब्सक्राइब तु आर चैनल क्लिक देशों लिंक्स और एंजोए वाचिंग देटियो